नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। हर बार की तरह इस बार भी हम यहाँ पर डे टू का IPO अपडेट लेकर आए हैं। एंजल ब्रोकिंग का डे टू का IPO अपडेट लेकर आए हैं और यहाँ पर QIB ने जीरो टाइम सब्सक्रिप्शन किया है, यानी कि QIB ने बिल्कुल भी Apply नहीं किया, जो कि घबराने वाली बात है। तो क्या करना चाहिए, Apply करे या ना करे, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। आज ऑलरेडी तीन वीडियोस अपलोड हो चुके हैं टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट, जिसने हमें धमाकेदार रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। क्रैश के बाद 168% के पॉजिटिव रिटर्न्स बनाकर दिए हैं और फिलहाल अपने हाई से 16% हमें नीचे दिखाई दे रहा है। तो क्या ये सही समय है इन्वेस्ट करने का या नहीं, इस वीडियो को रेफर कर सकते हैं। और साथ ही साथ एयरटेल आज 8% नीचे दिखाई दिया, उसका रीज़न क्या था वो भी हमने शेयर किया है और क्या ये बाइंग अपॉर्चुनिटी है या नहीं उसके बारे में भी बात की है, तो इसे भी आप रेफर करने के बारे में सोच सकते हैं। और साथ ही साथ मार्केट में फिलहाल यहाँ पर करेक्शन का मोड दिखाई दे रहा है, थोड़ी सी गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो एक ऐसा शेयर है जिस पर आपको नज़र बनाकर रखनी चाहिए, जहां पर आपको वॉच लिस्ट पर बनाकर रखना चाहिए। धमाकेदार कंपनी है, स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स वाली कंपनी है, तो इसे भी आप रेफर करने के बारे में सोच सकते हैं। इस वीडियो में हम सिर्फ सब्सक्रिप्शन स्टेटस के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपको एंजल ब्रोकिंग के IPO की डिटेल्स जाननी है तो P for portfolio angel broking IPO आप सर्च कर सकते हैं, आपको वो वीडियो भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कितना सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रहा है। टोटल सब्सक्रिप्शन की बात करें तो वहाँ पर 1.46 टाइम सब्सक्रिप्शन होता हुआ नजर आता है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर उछलते हुए नजर आ रहे हैं वो हम ही हैं, रिटेल इन्वेस्टर ही दिखाई देते हैं। 2.79 टाइम्स यहाँ पर हमने सब्सक्राइब किया है। और अगर बात करें एन आई एस के बारे में तो 0.31 टाइम्स उन्होंने सब्सक्रिप्शन दिया है। और QIB बिल्कुल ही यहाँ पर नील बट्टे सन्नाटा जीरो हमें दिखाई दे रहा है, बिल्कुल भी सब्सक्रिप्शन यहाँ पर हमें दिखाई नहीं देता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा गंभीर बात है। और यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि कैम्स का IPO और केमकॉन का IPO हमें देखने को मिला था, उसके बाद एंजल ब्रोकिंग का IPO देखने को मिला। तो ये भी थोड़ा सा समझने वाला ही था कि यहाँ पर तीन IPOs आ रहे हैं, एंजल ब्रोकिंग, कैम्स और केमकॉन, जिसमें से सबसे पहली प्रायोरिटी, सबसे ज़्यादा सब्सक्रिप्शन भी हमें केमकॉन में देखने को मिला और कैम्स में भी बहुत ही अच्छा यहाँ पर रिस्पॉन्स देखने को मिला था। तो इन तीनों कंपनीज में यहाँ पर जो लीस्ट फेवर्ड कंपनी है वो एंजल ब्रोकिंग है, क्योंकि जो कामकाज करती है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हम कह सकते हैं कॉम्पिटिटिव कामकाज है। Angel broking broking services provide करती है और यहाँ पर और कई ज़्यादा कंपनीज है, ज़ेरोधा है, अपस्टॉक्स है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर कामकाज करती है। स्पेशली यहाँ पर अगर बात करें डिस्काउंट ब्रोकिंग में तो ज़ेरोधा काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुका है। इसी वजह से हमें यहाँ पर एंजल ब्रोकिंग के IPO में इतना ज़्यादा उत्साहित कोई यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन अभी भी डे टू हुआ है, डे थ्री होना बाकी है। यहाँ पर अगर कोई अपडेट आता है तो मैं आपको Telegram Channel पे बताऊंगा और वहाँ पर मैं आपको अपडेट भी करूंगा कि Apply करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर कुछ यहाँ पर हो जाता है कि सपोज QIB एकदम धमाकेदार यहाँ पर सब्सक्रिप्शन दे देते हैं, बहुत ही ज़्यादा बहुत ही टाइम्स यहाँ पर सब्सक्राइब होता हुआ नजर आता है, तो मैं आपको ज़रूर वहाँ पर नोटिफाई करूँगा, आप Apply करने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन फिलहाल की सिचुएशन की बात करें, फिलहाल जो नंबर्स हमें दिखाई दे रहे हैं उसके हिसाब से मेरा मानना है कि इसे आपको Apply नहीं करना चाहिए, यहाँ पर इसे Avoid करेंगे तो ही बेहतर रहेगा। क्योंकि देखिए जो केमकॉन का IPO था वो स्पेशलिटी केमिकल्स में था और स्पेशलिटी केमिकल्स बहुत ही ज़्यादा हमें तेज़ी में दिखाई दे रहे हैं, इसीलिए उसका IPO काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइब हुआ। और कैम्स का जो IPO है उसका मोनोपोलिस्टिक बिजनेस है, लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा स्टॉक है, तो इसीलिए उसका हमें ज़्यादा यहाँ पर सब्सक्राइब होता हुआ नजर आया था। वहाँ पर भी ग्रे मार्केट का प्रीमियम भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन Angel Broking में कम लिस्टिंग गेंस की यहाँ पर आशा की जा रही है। इन तीनों के कंपेरिजन में जो लिस्टिंग गेंस है यहाँ पर कम मिल सकते हैं और यहाँ पर अगर सब्सक्रिप्शन काफ़ी ज़्यादा कम होता है तो हमें यहाँ पर डिस्काउंट लिस्टिंग भी देखने को मिल सकती है। तो ये सोचने वाली बात है यहाँ पर, इसीलिए मेरा मानना है कि इसे मैं अपने लॉन्ग टर्म Portfolio में ऐड करना नहीं चाहूँगा। और मैं आपको भी यही राय दूंगा कि अगर आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं अगर आप अपने लॉन्ग टर्म Portfolio में तो ही इसमें इन्वेस्ट कीजिए, वरना यहाँ पर दूर रहेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम मुझे दिखाई नहीं देती है। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो यहाँ पर लिस्टिंग गेंस की बात करें तो फिलहाल की सिचुएशन के हिसाब से ज़्यादा लिस्टिंग गेंस की उम्मीद नहीं करनी चाहिए। और यहाँ पर अगर कोई चेंजेस आते हैं तो Telegram Channel पर मैं आपको अपडेट करने वाला हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.